ए सैया मिले लरकैया मैं का करूं, सैया मिले लरकैया मैं का करूं, सैया मिले लरकैया मैं का करूं, सैया मिले लरकैया मैं का करूं। रानी कौशल्या मन ही मन बिहसे, जुग जुग अरे जुग जुग जीवन ललनवा, आज जन्म ललनवा, जुग जुग जीवन ललनवा, आज जन्म ललनवा, जन्म ललनवा।
Indus Age and Friends World TV की तरफ से आप सबका स्वागत। मैं आपका अपना varun tiwari। आज आपकी एक स्पेशल मुलाकात आपको फोक सिंगिंग में ले जाएंगे। जी हाँ, Sydney की धरती पे मालिनी जी, मालिनी जी आए हुए हैं। आइए आपकी एक स्पेशल मुलाकात, जिन्होंने बहुत सारे अवार्ड्स अपने नाम पे किए हैं। 2016 में उनको यश भारती यूपी गवर्नमेंट ने 2006 में उनको ऑनर किया और Padma Shri 2016 में उनको मिला। आइए एक स्पेशल मुलाकात Australia की धरती पे मालिनी जी के साथ। मालिनी जी, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत। एंड we feel proud कि आज आप Australia की धरती पे हमारे साथ स्टूडियो में बैठे हैं।
बहुत बहुत आभार।
सबसे पहले शुक्रिया अदा मैं डॉक्टर नवीन जी का करूँगा, बहुत बहुत शुक्रिया अदा, एंड विपुल जी आपका, जो आपने इतना अच्छा और इतना बड़ा इवेंट जो Sydney में ऑर्गेनाइज किया है, जो विटलम सेंटर में होने जा रहा है दोस्तों। So we are very very feeling proud on that. So अभी हम बात करते हैं मालिनी जी, सबसे पहले अगर हम आपके सफ़र के बारे में जानना चाहें कि जॉन साहब ने इतना लंबा सफ़र ये लाइफ का निकाला है, तो उसके बीच में आपने बहुत ही अलग-अलग लैंग्वेजेस में गाने गाए हैं, Bhojpuri, कोट में कितने सारे, और आपने गाने लिखे भी हैं।
जी।
सो, शुरुआत में ये जानना चाहेंगे, जब आप गाने लिखते हैं चूज़ कैसे करते हैं, किस तरीके से, और कौन सी लैंग्वेज को आपको वो गाना देना है?
ये देखिए, एक अच्छे इंटरव्यूअर की पहली बात तो ये पहचान है कि एक साथ सात आठ सवाल पूछ ले। तो पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ बुलाने के लिए, और मैं आप सभी का इतना दिल से स्वागत करती हूँ, आभार व्यक्त करती हूँ कि मुझे Sydney में कार्यक्रम देने के लिए बुलाया है। मुझे याद है आज से 11 साल पहले मैं फिजी गई थी प्रोग्राम देने, और तब मैं Sydney आई थी, रुकी भी थी, और तब मैंने सोचा था कि शायद Sydney भी कभी परफॉर्मेंस देने आई, लेकिन इसी से जोड़ते हुए आपका जो सवाल है कि तो मैं जो गीत गाती हूँ वो हमारी जो पुरखों के गीत हैं उनको गाने का ही काम करती हूँ। और चूँकि मेरी अपनी जो पैदाइश है वो कन्नौज की है, आप जानते हैं, सिटी ऑफ परफ्यूम्स, जी, इत्र का शहर है।
उत्तर प्रदेश,
और उसके बाद पिताजी हमारे हमारे रहने वाले तो लखनऊ के थे, तो वो अवध की हुई, लेकिन उनकी पोस्टिंग होती रही एक जगह से दूसरे जगह। तो मेरी जो परवरिश हुई है वो पूर्वांचल में हुई है, गोरखपुर में हुई है, मिर्जापुर में हुई, बनारस में हुई है।
क्या बात है।
तो that explains, that answers one of your questions कि मैं कई बोलियों में गाती हूँ। I think वो मेरी कई कई जगह रहने का असर है।
स्पेशलाइजेशन।
<laughs> और तीसरी बात यह है कि मेरा ये सख्त मानना है कि हिंदी जब से आई खड़ी बोली, इसने हम लोग को बहुत दिया है, पूरे देश को जोड़ा भी है। लेकिन जो बोलियां हैं, डायलेक्ट्स जिसे कहते हैं, इसका इतिहास कितना पुराना है कोई नहीं जानता।
जी।
तो जो हमारे देश की एक धारा संस्कृत में चली, संस्कृताइज जिसको कहते हैं भाषा में, और जो बोलियों में चली, वहां पे हमारे पूर्वजों ने पूरे जीवन का जो फिलोसफी थी, जो उन्हें शिक्षा देनी थी अपनी बेटियों को, अपने बच्चों को, वो उन्होंने इन गीतों में ढाल के दी। और मुझे लगा कि एक वक्त ऐसा आ गया कि मुझे लगा ये काम कोई नहीं कर रहा है, and it needs to be done, किसी और चीज़ के लिए नहीं, इसलिए कि नई पीढ़ी जाने, अपने देश को, अपने समाज को जाने। मैंने सोचा भी नहीं था, मैं आपको सच बताऊं कि माटी के उन गीतों को गाते हुए, खेती के, किसानों के गीतों को गाते हुए, दादी अम्मा के गानों को गाते हुए, मैंने नहीं सोचा था कि यूएस में, एम्स्टर्डम में, इंग्लैंड में और Sydney में मेरे टिकटेड शो होंगे। और ये हो रहा है तो ये सारी ब्लेसिंग्स हमारे पूर्वजों की है, क्योंकि उन्हें शायद it's time we retell the story of India in forms of songs. तो ये गाने नहीं, और जो आपने एक बात अभी पूछी कि मैं लिखती हूँ या गाती हूँ, तो क्रिएटिविटी आती जाती है, हम लोग लिखते ही हैं कहीं ना कहीं गानों में, लेकिन मेरा मुख्य काम पुराने गाने जो गुम हो गए हैं, जब कभी किसी ने गाया, आप यकीन नहीं करेंगे, अब मेरी ये स्थिति है कि through Facebook, through Twitter, through email लोग मुझे लिखते हैं कि आ, मालिनी जी हमारी बुआ गाती थी, मालिनी जी आपको पता है, पता नहीं आप क्या गाते हैं कि नहीं, हमारे यहाँ तो शादी में ये गाते थे। एंड it is amazing जिस तरह से गानों का एक्सचेंज होता है। तो कई कई बार गानों में हम शब्द यदि वैसे हैं तो हम समझते हैं उसको गे म्यूजिकल लिरिकल बनाने के लिए कहीं परिवर्तन किए, लेकिन मुख्य काम आ, मैं उन पुराने गानों को सामने ला रही हूँ, ये मेरा मेन काम है।
बहुत ही बढ़िया कैसे बताया कि आपके पूर्वजों ने बहुत ही मेहनत की, उसके बाद कि पूरी दुनिया के अंदर आपके शोज हो रहे हैं।
जी।
अगर मैं गलत नहीं तो Australia में first time, Australia में फर्स्ट टाइम आपका शो हो रहा है एंड मैं इसके लिए बहुत बहुत मुबारकबाद दूंगा डॉक्टर नवीन को एंड विपुल जी को जो ये शो को लेके आए हैं।
Correct, yes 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 yes.
एंड अगर मैं आपसे ये पूछूं कि किस तरीके से आपको ख्याल आपके जहन में आया कि आप मालिनी जी का शो Australia में करवाएं?
बिल्कुल जी, जैसे कि जानते हैं आप कि मैं हिंदू फेडरेशन ऑफ Australia के साथ जुड़ा हूँ, तो यहाँ पे बहुत पुरानी और भी संस्थाएं हैं, बहुत सारी संस्थाएं हैं जो हिंदू नाम से रिलेटेड हैं, लेकिन मेरे को आया कि बाकी सारे काम तो सारे कर रहे हैं, एक ये पहलू था कि जो छुपा हुआ था, सारे बॉलीवुड बड़े बड़े कलाकार आ रहे हैं जिनके गानों में कई बार कुछ इतना ज़्यादा नहीं मयार भी नहीं होता, लेकिन उनमें नाचना कूदना ज़्यादा होता है, वो भी ज़रूरी है।
जी। जी।
लेकिन हमें जो सबसे ज़्यादा कमी खलती थी हमारे कल्चर को, हमारे रीजन, रीजनल सॉन्ग्स को, जैसे कि मालिनी जी ने बताया ये सॉन्ग्स नहीं है, ये हमारा पूरा रहना सहना पूरा ऐसे कि ट्रांसपेरेंसी के साथ सामने लाते हैं।
हम्म।
अगर उनको समझा जाए तो समझने के लिए सिंगर में भी क्वालिटी होनी चाहिए, तो मालिनी जी में वो सारी क्वालिटी थी। तो हमने सोचा कि हम चाहे नफ़ा हो या चाहे ना हो, लेकिन हम ऐसे चीज़ों को प्रमोट करेंगे जिससे हमारा कल्चर प्रमोट होता है। तो उसी वजह से हमने बस मालिनी जी के ऊपर ये सारे का सारा कॉन्सेंट्रेट किया। जैसे पता चला हमने लपक दिया।
We can say wow. तो दोस्तों ये जो 28 अक्टूबर को ये इवेंट होने जा रहा है, कहाँ होने जा रहा है ये तो बता रहे हैं विपुल जी।
ये इवेंट जो होने जा रहा है विथलम सेंटर लिवरपूल होने जा रहा है। आ, खाने की भी सुविधा है वहाँ पर। आ, जो ट्रेडिशनल यूपी का और आ, बिहार का फूड है, जो वहाँ का स्पेशल फूड है
बिहार
हम्म।
ट्रेडिशनल, वो भी होगा, नॉर्थ इंडियन फूड भी होगा। सो खाने की भी नहीं है। विटलम सेंटर साढ़े छः बजे अट्ठाईस अक्टूबर को है। पार्किंग वहाँ सभी को पता है, विटलम सेंटर के लिए मुझे बताने की जरूरत नहीं, बहुत पार्किंग है, सारा है।
राइट।
कम
ब-, बच्चों के लिए एक जंपिंग कैसल का भी अरेंजमेंट किया है।
जंपिंग कैसल का भी अरेंजमेंट करा गया है। और जो कल जो नाइट होगी एक डिफरेंट नाइट होगी।
जी।
खड़ी बोली का गाना सुन के आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कि, आ, जैसे कि फोक सिंगर होते हैं, जैसे पंजाब में भी होते हैं सूफी, हाँ फील, हाँ हाँ, ये फोक सिंगिंग है।
सूफी, you can feel, you can feel it.
इट्स नॉट कि, कि आप जब सुनोगे तो आपके अंदर से ही आएगा कि आप कुछ नया सुन रहे हैं।
तो विपुल जी कहना चाहते हैं कि आपके एंटरटेनमेंट का, आपकी फैमिली डे आउट का वो सारा अरेंजमेंट किया गया है इस शो में। फुल ऑन पार्किंग, खाना पीना, यूपी का खाना, वो चीज़ें इकट्ठी की गई हैं आपके लिए। अगर मैं पूछूं कि टिकट्स अभी भी कहाँ कहाँ अवेलेबल हैं?
टिकट्स आप
प्राइम टिकट डॉट कॉम पे अवेलेबल है ना, prime
सो ड्राई टिकट prime ticket के ऊपर, तो प्राइम टिकट के ऊपर आप जाके फटाफट अपनी टिकट्स बुक कर लें।
prime ticket डॉट कॉम पे
अब बात आती है जब हम सूफी की बात करते हैं तो मान लीजिए आपके कितने सारे गीत, कितने सारे गीत हिट हैं आपका, सैया मिले, जुग जुग जिए।
जी। <laughs>
लेकिन मीनू जी ने इंडस एज से स्पेशली उन्होंने बोला कि मीनू जी ने कि आपसे जो वो इंडिया जाते हैं एंड इंडिया में Chhath Puja होती है और इस बार Chhath Puja आपके इवेंट पे हो रही है उसी दिन, सो प्लीज़ कुछ गाने, कुछ झलक हो जाए।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, मैं तो सबसे पहले आप लोगों को विनती करना चाहती हूँ कि समंदर पार करके आई हूँ अपने माटी के गाने लेकर के, तो आप सब बिल्कुल आएंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और मैं दिल से आभार व्यक्त करना चाहती हूँ हिंदू फेडरेशन ऑफ Australia, क्योंकि अ, मुझे याद है अ, राजीव जी ने करीब दो साल पहले कार्यक्रम के लिए होली के आसपास मुझे बुलाया था और फिर कोविड हो गया तो आपको पता है फ्लाइट्स, तो ये दोबारा से एक सूत्र फिर से निकला और उन्होंने बुलाया। देखिए, तीज हो, त्योहार हो, कोई भी उत्सव हो, भारत का समाज बहुत उत्सव धर्मी है। मतलब we like to celebrate. Celebration इस तरह का है, आप यकीन नहीं करेंगे मैं क्या कहने वाली हूँ, कि पीड़ा में भी, दुख में भी हमने सेलिब्रेट किया है, हम रोए नहीं है। हमारा जो संघर्ष रहा है, हमारा जो दुख का समय, उसको भी हमने गा करके बिताया है। कैसे वो मैं कल आपको गा के बताऊंगी। लेकिन ऐसे में हम सबको जो बांधता है, जोड़ता है, वो पर्व, त्योहार और उनके संग संग जुड़े हैं गाने। जैसे छठ है, अब मैं आपको बताऊं, छठ मुझे इतनी खुशी हुई, आज ही मुझे किसी का सवेरे से पटना से फोन आया था तो कि आपका फोन नहीं मिल रहा है। मैंने बताया कि can you believe मैं Sydney में फिर मेलबर्न में हूँ छठ के उत्सव के लिए। वो भावुक हो गए, रोने लगे। और मैंने उनको बताया कि आप ये देखिए कि प्रवासी जो हमारे भाई हैं वो अपने देश के लिए, अपने समाज के लिए कितना बड़ा काम कर रहे हैं। और हम लोगों का एज एन आर्टिस्ट, मैं तो एंटरटेनर से ज़्यादा बढ़कर अपना काम एक, अम, एक कहना तो नहीं चाहिए एम्बेसडर के रूप में एक दायित्व समझती हूँ कि हम लोग का यदि भगवान ने शायद इसीलिए पैदा किया है कि हम गाने से लोगों को जोड़ सकें, बांध सकें। आज आप देखिए, ऐसा भी व्यक्ति आपको मिल सकता है जो शायद कहे कि हम भगवान में विश्वास नहीं कर सकते, लेकिन ऐसा व्यक्ति कोई नहीं मिलेगा जो सूर्य की ऊर्जा पर विश्वास न करे, क्योंकि यही एकमात्र देवता है जो दिखते हैं साक्षात सामने, उन्हीं से सृष्टि है, उन्हीं से धरती है, हम और आप, इसीलिए जीवन है।
जी। जी। हम्म।
और सबसे पुराना पौराणिक त्योहार जो छठ का है, ये सूर्य को प्रणाम करते हुए एक उनको thanks giving, एक तरह से जो हम बाहर कहते हैं ना thanks giving, एक कृतज्ञता है कि फिर जब डूबता है सूरज तो फिर प्रणाम करते हैं कि ऐसे ही अगले साल आना, क्योंकि सूर्य जो है आरोग्य देता है, शरीर को स्वस्थ रखता है। तो मैं आपको एक वो गीत सुना रही हूँ जहां पे मनौती लेकर प्रणाम करते हुए किस तरह से औरतें आती हैं हमारे यहाँ। और जो छठा दिन है, बच्चे का जब जन्म होता है हमारे यहाँ, तो जो सिक्स डे है उसको मानते हैं कि तब बच्चे का पूरा एक इम्यूनिटी वगैरह उसकी पूरी होती है। और हमारे यहाँ कात्यायनी देवी को ही सूर्य की बहन यानी छठी माई, six day from the inception of Amavasya, if I can make sense, Diwali is the darkest Amavasya of all the Amavasyas, उसका छठा दिन इज छठी छठ। तो इसलिए हम अभी जिसमें कार्यक्रम देंगे, छठ की तैयारी पूरी खरना अरना की शुरू हो गई, सफाई फाई जिसमें करते हैं। तो औरतें कहती हैं, सुन लिया रजिया हमारे छठी मैया, सुन लिया रजिया हमार, लिह लिया रघिया स्वीकार छठी मैया, लिह लिया रघिया स्वीकार। और हम भगवान के पास कब जाते हैं? तोहरी कृपा से मैया जग उजियरिया, चारों ओर भइल अंधियार छठी मैया, लिह लिया रघिया स्वीकार, कर लिया रघिया स्वीकार छठी मैया, सुन लिया रजिया हमार। यानी हमारी अर्ज को ये छठी मैया सुन लें, आप यदि न उगे तो चारों ओर अंधेरा आ जाए, इसलिए हे सूर्य भगवान, हे छठी मैया, हम पर कृपा बनाए रखें। ये डिवोशन का एक हमारे यहाँ गाना है। और मेन इस समय भारत में मौसम बदल रहा है, इस समय धान की कटाई हुई है और नया नया अब गेहूं लगेगा, आलू लगेगा और एक साइकिल खेती का समाप्त हो रहा है। शरद ऋतु है, मौसम में नया नया केले की गहर, भारत के ऋतु के हिसाब से बता रही हूँ, और Australia भारत का तो काफी मौसम मिलता है।
जी।
शरीफा है, नींबू है, नारियल है, तो उनको ले करके और खासतौर पर नया कच्चा बांस, उससे वो बहंगी बनाते हैं और जो भी जलराशि पास में होती है, पोखर, नदी, वहां जाकर पूजा करते हैं। काचही बांस के बहंगिया, बहंगी लचकत जाए, बहंगी लचकत जाए, होई ना बलम जी कहरिया, बहंगी घाटे पहुँचाए, बहंगी घाटे पहुँचाए। कहने का मतलब जितना भी भारी है लेकिन कहार नहीं बुलाए जाएंगे, ए बलम जी इसको कांधे पे लेकर स्वयं चलना पड़ेगा, तभी इसका पुण्य मिलेगा। तो गानों में, अ, जो पूजा का भी जो रीति रिवाज है वो भी विधि आपको पूरी पता चलती है।
विधि, सारी विधि।
तो that's it.
तो 24 घंटे से भी कम रह गए हैं, तो आप अगर अभी तक आपने प्लान नहीं किया तो एक बार फिर से बता दें कि विटलम सेंटर, विटलम लेयर सेंटर में ये इवेंट होने जा रहा है और हम विटनेस करेंगे Sydney की धरती पे मालिनी जी को। एंड आप पूजा के साथ-साथ एंटरटेनमेंट और अपनी फैमिली के साथ-साथ कुछ ऐसे पल बिताएं जो मज़ा आ जाए और सूफी सिंगिंग और ज़बरदस्त। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और जी।
एक और चीज मैं बता दूं जो कि, अ, गाना और खाना तो बता ही दिया है। मैं आपको कल एक और चीज दिखाऊंगी कि किस तरह से हमारे बॉलीवुड में जो फिल्म सॉन्ग्स हैं उनमें से कितने सारे गाने उनका इंस्पिरेशन हमारे फोक सॉन्ग्स रहे। बिहार यूपी से गए गाने, पंजाब के गाने, किस तरह से गुजरात के गाने, महाराष्ट्र के गाने फिल्मों में किस तरह से गए हैं। मैं सिर्फ एक मिसाल बता रही हूँ, जैसे so that you know what I am talking about. जैसे उम, हमारे यहाँ गाना गाते हैं कानपुर में, अरे सैया डोलिया लेके आजा मई के जेरा न लगे, अरे सैया डोलिया लेके आजा मई के जियरा न लगे। कुछ सुना हुआ लगा? कजरा रे कजरा रे तेरे कारे कारे नैना, कजरा रे कजरा रे तेरे कारे कारे नैना।
वही धुन है।
इसी तरह से हमारे यहाँ जैसे अरे माई के भावे लाल टिकुरिया जगदम्बे मैया, इन्हीं लोगों ने ले ली ना दुपट्टा मेरा।
चोरी।
So yes, tomorrow will be a lot of entertainment and something maybe you have never seen or experienced.
That's beautiful. We are so excited for tomorrow. Buy your tickets now. And मैं एक चीज बोलूंगा, Malini ji, doctor Naveen ji and Vipul ji, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। And we are waiting for tomorrow event and let's catch up at Whitlam Centre, Whitlam Leisure Centre on 28।
Yes, yes,
ticket
Poster share हो रहा है,
जी जी,
टिक, टिकट प्राइम को के अलावा अगर किसी ने डायरेक्ट वहां पर भी मिल सकती है और
वहाँ पे भी अवेलेबल होगी।
और कॉल कर सकते हैं विपुल को, डॉक्टर साहब को, डॉक्टर नवीन को, और हम मिलते हैं करके।
कॉल कर सके। हाँ हाँ,
बहुत बहुत शुक्रिया।
thank you so much, thank you.
और जाते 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 एक आप सबको प्यार सा मैसेज दे दें, उसके बाद हम उनसे सबसे इजाजत लेते हैं।
जी, मैं आपको जाते जाते भी मैसेज गा के ही दूंगी, क्योंकि माइग्रेशन का हमारे यहाँ बहुत एक सुंदर गाना है और मुझे लगता है कि हम और आप कोई भी हों, सौ साल पहले पुरखे हमारे रेल में बैठकर काम करने गए, फिजी में कभी आए जहाज में बैठ कर के आए थे, पानी के जहाज में, और आप आए हैं हवाई जहाज से, लेकिन सबकी कहानी वही है, सब अपनी मिट्टी छोड़कर आए और यहाँ पर आपने उस मिट्टी में एक नया बिरवा रोपा है। तो हमारे यहाँ गाना गाते हैं, रेलिया बैरन पिया को लिए जाए रे, रेलिया बैरन पिया को लिए जाए रे, रेलिया बैरन रेलिया बैरन, अरे जौन सहरवा को सैया मोर जइहे। अब ये अमृतसर से आए हैं और आप आप दिल्ली से आए हैं और आप बनारस को भी बहुत अच्छे से जानते हैं और मैं लखनऊ से आई हूँ।
मैं दिल्ली से, बनारस तो भोलेनाथ की नगरी।
बिल्कुल। तो जौन सहरवा को सैया मोर जइहे, जहां काम करने गए हो, आगी लागे शहर जल जाए रे, रिलिया बैरन पिया को लिए जाए रे, रिलिया बैरन रिलिया बैरन।
Australia's first Indian magazine to have a national reach, Indus Age is the largest circulated South Asian magazine in Australia with five simultaneous editions, 55,000 copies printed monthly, 220,000 readers, largest network of clients, undisputed leader in community news. Indus Age is circulated in Sydney, Melbourne, Adelaide, Brisbane and Perth to over 525 outlets. Grab your copy now to get the latest on the community, news from India, Bollywood, music and much more. For more info, log on to www.indusage.com.au.